दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इंडिगो पेंट्स स्टॉक के बारे में। देखिए, फ्राइडे के 15 मिनट चार्ट की अगर मैं बात करता हूं, यहां पर गिरावट हमें देखने को मिली। लगातार एक डाउनफॉल स्टॉक ने बनाकर दिखाया। चौदह सौ पचानवे रुपये पर क्लोजिंग हमें देखने को मिली। वहीं वनडे चार्ट की अगर मैं बात करता हूं, यहां पर देखेंगे काफ़ी समय से लगभग सेम रेंज में स्टॉक रहा। यहाँ पर गिरावट भी दिखाई स्टॉक ने, लेकिन नीचे की तरफ देखेंगे तो एक सपोर्ट अभी भी बना हुआ है। ये सपोर्ट होने वाला है करीबन तेरह सौ निन्यानवे यानी कि चौदह सौ रुपये के करीब ये रेंज है। इस सपोर्ट का पूरा ध्यान रखना है, अभी तक ब्रेक नहीं हुआ है। अगर वापस गिरावट आती है और ये सपोर्ट फिर से ब्रेक हो जाता है और निचले लेवल्स दिखा सकता है। लेकिन जिस प्रकार से ऊपर जाने की कोशिश स्टॉक कर रहा है, अगर यही तेज़ी कंटिन्यू रहती है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो होने वाला है पंद्रह सौ पचास, पंद्रह सौ पचहत्तर तक के टारगेट भी जल्द ही इंडिगो पेंट्स दिखा सकता है। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक शामिल है, कंटिन्यू होल्ड करें। यहाँ पर अभी फ्रेश बाइंग को थोड़ा सा अवॉइड करना है, वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाकर चल सकते हैं। जैसे ही बाइंग का मौका बनेगा हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है इंडिगो पेंट्स में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।